प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम kaksha 10 ganit Manohar Re अध्याय 6 त्रिभुज प्रश्नावली 6 बी के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें प्रश्न संख्या 4 करा कि दी हुई आकृति में यदि एल एम ये समांतर है सी बी के, यानी ये जो एल से लेकर एम तक रेखा है यह समांतर है सी बी के। फिर आगे कह रहा है जो एल एन है और एल से लेकर एन तक जो रेखा है वह समांतर है सी डी के, यानी इस रेखा के समांतर है। तो सिद्ध कीजिए कि ए से लेकर एम तक, ए से लेकर एम तक बटे ए से लेकर बी तक ये बराबर है ए से लेकर एन तक और फिर ए से लेकर डी तक। यदि हम इस त्रिभुज में देखें तो हमारा ये त्रिभुज इतना अगर ले लिया जाए, अर्थात त्रिभुज ए एल या ए सी बी, तो अगर हम इस त्रिभुज की बात करें तो हमारा कुछ इस टाइप का बन जाएगा। एक हमारा बन जाएगा ए और दूसरी तरफ हमारा इसी में सी होगा और यहाँ बी बन जाएगा। अब ए सी वाले पर एल है तो ए सी पर अगर हम एल ले लें, फिर अगला है ए बी वाले बिंदु पर हमारा एम है, ए बी वाले पर हमारा एम है। अब उसने दिया है एल एम सी बी समांतर हैं, एल से लेकर एम तक और सी से लेकर बी तक समांतर हैं। यदि यह समांतर रेखा होगी तो ए से लेकर एम और बटे ए से लेकर बी, माने ये आधी दूरी, फिर हम पूरी दूरी, अनुपातिकता प्रमेय से हम पाएंगे कि इतना बटे इतना, अर्थात हमें मिल जाएगा हल। हल में हमें कौन कौन सा त्रिभुज लेना है, ये लेना है हमारा त्रिभुज ए सी बी। त्रिभुज ए सी बी में हमें क्या मिला, एल एम ये समांतर है सी बी, इसलिए हमें क्या मिला? तो मिल गया ए एम बटे ए बी, चाहे इधर का ही ले लें, तो अगर इधर लेते हैं तो ए एम, ए से लेकर एम और बटे ये पूरी दूरी ए बी, ये अनुपातिकता प्रमेय से मिल रहा है। अब इधर हमने आधा लिया है तो इसमें भी आधा लेना पड़ेगा, अर्थात ए एल और बटे पूरी दूरी यानी ए सी। ये समीकरण नंबर ए बना देंगे। ये है आनुपातिकता प्रमेय से। यदि आप इस प्रमेय को न देखे हों तो पीछे के लेक्चर में आप देख सकते हैं आनुपातिकता प्रमेय में यह किस प्रकार सिद्ध किया गया है कि ये अनुपात बराबर होते हैं। अब यदि हम बात करें इस त्रिभुज की, अर्थात ये हमारा त्रिभुज है ए यानी ए डी सी, तो यहाँ बन जाएगा हमारा त्रिभुज A D sorry A D और ये सी। अब इस ए डी पर हमारा बिंदु एन है तो यहाँ हमारा एन बन जाएगा, और ए सी पर बिंदु एल है तो ए सी पर बिंदु हमारा एल मिल जाएगा। अब फिर यहाँ दे दिया है कि जो एल एन है यानी एल से लेकर एन तक, यानी फिर मिला त्रिभुज, हमें लेना कौन सा है, ए डी सी में हमें मिल जाएगा चूंकि फिर मिला हमें दिया है कि एल एन यानी एल से लेकर एन तक, एल एन ये समांतर रेखा है किसके, सी डी के, तो फिर हमारा मिल जाएगा एल एन समांतर है हमारा सी बी के, इसलिए मिलेगा यहाँ पर ए से लेकर एल तक बटे ए से लेकर सी तक, यानी मिल गया। या इधर से लेते हैं तो इस साइड में पहले ए से लेकर एन तक, इसलिए ए से लेकर एन तक बटे पूरी दूरी ए डी, और ये बराबर हमें मिल जाएगा ए से लेकर एल तक और बटे पूरी दूरी ए से लेकर सी तक। ये भी हमारा है आनुपातिकता प्रमेय। आनुपातिकता प्रमेय से। तो हम देखते हैं एल बटे ए सी, एल बटे ए सी दोनों में राइट में है, इसलिए मिलेगा समीकरण एक व दो से राइट बराबर है, इसलिए लेफ्ट बराबर हो जाएगा, यानी ए एम ए एम बटे ए बी ये बराबर हो जाएगा ए एन और बटे ए डी, और यही हमें सिद्ध करना था। तो यही सिद्ध करना था, तो यही आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर हमारा पाँच है। चित्र में ए डी, ए से लेकर डी तक कोण बी ए सी की समद्विभाजक है। यहाँ पर ये पूरा कोण जो था इसी का समद्विभाजक आधा आधा है, इसलिए ए बी बटे बी डी बराबर होगा ए सी बटे सी डी। तो यहाँ मिल जाएगा कि हल, हल में मिलेगा चूँकि ए डी कोण बी ए सी का अर्धक है या समद्विभाजक है, अर्धक है, इसलिए हमारा बन जाएगा ए बी बटे बी डी ये बराबर ए सी बटे सी डी। तो ए बी का मान दो और बी डी का मान एक दशमलव पाँच, ए सी का मान तीन दशमलव आठ और सी डी का मान हमारा एक्स है और एक्स का मान निकालना है। तो यहाँ यदि हम दशमलव हटाएंगे तो एक जीरो लगाएंगे, पाँच चौक बीस, पाँच तिहाई पंद्रह। अब अगर हम तिरिया गुणा करते हैं तो यहाँ बनेगा चार एक्स बराबर तीन गुणे तीन दशमलव आठ हो गया। एक्स बराबर तीन गुणे तीन दशमलव आठ बटे चार हो गया।
तो दो से अगर हम काटते हैं, दो दूनी चार और दो इक्का दो दशमलव लगा के दो नौ अट्ठारह, तो बना उन्नीस त्रिक सत्तावन, एक अंक पर दशमलव बटे दो मिला। अब अगर हम भाग देते हैं दो दूनी चार, एक बचा दो अट्ठे सोलह, एक बचा दो पचे दस, यही हमारा आंसर बन जाएगा दो दशमलव आठ पाँच सेंटीमीटर और यही एक्स का मान था, यही ज्ञात करना था हमें। प्रश्न संख्या छः। तो प्रश्न संख्या छः में है कि दी हुई आकृति में यदि डी ई समांतर ए सी है, ये डी से लेकर ई तक ये समांतर है हमारा ए से लेकर सी तक, तो ये समांतर रेखा हो गई, इसलिए हमारा बन जाएगा यानी बी से लेकर डी तक और बराबर माने बी डी बटे डी ए बराबर होगा बी ई बटे ई सी। तो हमें मिल जाएगा यानी हल में यदि हम बात करें इस त्रिभुज की, तो इस त्रिभुज को यदि हम इस रूप में बनाते हैं तो हमें क्या मिलता है, यहाँ बी है और यहाँ सी है और यहाँ ए है। अब यहाँ पर हमारा यानी बी ए पर बी से लेकर ए पर हमारा बिंदु है डी और बी से लेकर सी पर हम एफ को छोड़ देते हैं, ई बनाते हैं। तो उसने दिया है ये और ये समांतर है, अर्थात डी ई समांतर है ए सी के। तो हमें मिलेगा हल में चूँकि डी ई समांतर है ए सी, इसलिए इसलिए यहाँ से यहाँ आएंगे तो हमें क्या मिलेगा, बी डी और बटे डी ए, बी डी बटे डी ए बराबर इधर आ जाएंगे, बी डी हमने आधा लिया है तो यहाँ मिल जाएगा बी ई, तो बनेगा बी ई बटे ई सी। अनुपातिकता प्रमेय से ये समीकरण नंबर एक बन जाएगा। अनुपातिकता प्रमेय से फिर आगे आ जाएंगे। अब यदि हम ये ले लेते हैं, ये दोनों बिंदु, अर्थात इस त्रिभुज को फिर यदि हम ऐसे बनाते हैं तो इस साइड में हमारा यहाँ बी और यहाँ फिर हमें मिला ए, डी पर तो डी ही है, लेकिन हमने एफ ले लिया और ई ले लिया, यानी यहाँ पर हमने यहाँ से यहाँ त्रिभुज लेना है, अर्थात यहाँ ई होगा और यहीं पर हमारा एफ है और हमने इसको मिला दिया है। अर्थात अब हमारा मिल रहा है, अब त्रिभुज, त्रिभुज हमने कौन सा लिया, बी ई ए, त्रिभुज बी ई ए में फिर हमें मिला यानी डी एफ, डी से लेकर एफ तक समांतर है हमारा ए ई। चूँकि डी एफ ये समांतर है ए ई उसने दिया है, इसलिए, इसलिए अब समांतर रेखा मिल गई अनुपातिकता प्रमेय से। फिर हमें मिला बी डी बटे डी ए, बी डी बटे डी ए बराबर, तो इधर आएंगे तो बी एफ बटे एफ ई, बी एफ बटे एफ ई होगा। समीकरण नंबर दो, ये भी मिला हमें आनुपातिकता प्रमेय से। तो हमें मिला समीकरण एक व दो से, दोनों का यदि हम देखें तो लेफ्ट बी डी बटे डी ए, बी डी बटे डी ए दोनों में है, इसलिए राइट भी बराबर होगा। तो हमें अगर इसको पहले लिखते हैं तो हमें मिलेगा बी एफ बटे एफ ई बराबर होगा बी ई बटे ई सी, और यही हमें सिद्ध करना था, यही सिद्ध करना था। Thanks for watching. इस वीडियो को लाइक करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।